एनआईए ने 9 दिसंबर को महाराष्ट्र और कर्नाटक के 44 ठिकानों पर छापे मारे। रेड के बाद एजेंसी ने महाराष्ट्र से 13 लोगों को गिरफ्तार भी किया। गिरफ्तार हुए आरोपी आतंकी संगठन ISIS से जुड़े हुए हैं। एनआईए ने महाराष्ट्र के 43 और कर्नाटक के एक ठिकाने पर सर्च ऑपरेशन चलाया। जांच एजेंसी ने देश में ISIS से जुड़े एक नेटवर्क को ढूंढ निकाला है, जो भारत में ISIS की विचारधारा को फैलाने की कोशिश कर रहा था। इस पूरे नेटवर्क को विदेश में बैठे हैंडलर्स ऑपरेट करते हैं। इनका मकसद भारत में आतंकी गतिविधियों को अंजाम देना है। ये लोग भारत में ISIS से प्रभावित युवाओं को अपने संगठन में शामिल करते हैं, इन्हें IED बनाने की ट्रेनिंग देते हैं। ISIS मॉड्यूल केस में NIA ने पहले भी कार्रवाई की थी। महाराष्ट्र से सात लोगों को अरेस्ट किया गया था। 6 नवंबर को इन सात आरोपियों के खिलाफ चार्जशीट दायर की गई थी। 12 नवंबर को खुलासा हुआ कि सातों आरोपी काफ़ी पढ़े लिखे हैं। ये लोग नामी कंपनियों में काम करते थे और IED बनाने के लिए कोड वर्ड में बातें करते थे। आरोपियों ने आतंकी हमलों को अंजाम देने के लिए महाराष्ट्र, गोवा, केरल और कर्नाटक में रेकी भी की थी। उन्होंने फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी के लिए एक ड्रोन का भी बंदोबस्त किया था, जिसे एजेंसी ने जब्त कर लिया है। NIA ने कहा है कि इमरान, यूनुस और शाहनवाज के लिंक पुणे के इंजीनियर जुल्फिकार अली बोर्डवाला से हैं, जो IT firm में काम करता है। जुल्फिकार को ISIS से जुड़े एक केस में 3 जुलाई को गिरफ्तार किया गया था। वो मुंबई की ऑर्थर रोड जेल में बंद है। NIA के एक अधिकारी ने मीडिया को बताया कि जुल्फिकार ही इस केस का मास्टरमाइंड और फाइनेंसर है। उसने इमरान, यूनुस और शाहनवाज को ट्रेनिंग दिलवाई और पैसे भिजवाए थे। इमरान तक पैसे पहुंचाने वाला कादिर दस्तगीर पठान को भी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। चारों से हुई पूछताछ में एनआईए को डॉक्टर अदनान का नाम मिला। एनआईए ने उसके घर छापा मारा तो ISIS से जुड़े डॉक्यूमेंट्स मिले। एनआईए ने अदनान के सभी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को जब्त कर लिया। सीआईए से जुड़े एक अधिकारी ने बताया कि अदनान के पास मिले डॉक्यूमेंट से यह पता चला है कि उसका संबंध ISIS से है। इसमें गरीब नौजवानों को आतंकी संगठन से जोड़ने की डिटेल्स मिली हैं। इसके अलावा चारों आरोपियों से यहूदी कम्युनिटी सेंटर की फोटोज मिली हैं। इससे यह साफ हो गया है कि ISIS के निशाने पर सिर्फ भारत ही नहीं, इजराइल के लोग भी हैं। इसके बाद मुंबई पुलिस ने कोलाबा में चाबड़ हाउस की सिक्योरिटी बढ़ा दी। 26 नवंबर 2008 को मुंबई पर हुए आतंकी हमले के दौरान चाबड़ हाउस पर भी अटैक हुआ था। अदनान सहित पांचों आरोपियों से पूछताछ के बाद एनआईए आकिफ अतीक नाचन तक पहुंची। वो IED की ट्रेनिंग का मास्टर है। उसने ही इमरान और मोहम्मद यूनुस को छुपाया था।
आफिक को मुंबई के बोरीवाला, ठाणे और भिवंडी में हुए रेड के बाद अरेस्ट किया गया था। महाराष्ट्र एटीएस के एक अफसर ने बताया कि पकड़े गए आतंकियों से 500 जीबी का एक मेमोरी कार्ड मिला है, जिसका डिलीट हुआ डेटा रिकवर किया जा रहा है। पूछताछ में पता चला है कि उन्हें अटैक से अलग अलग तरीकों की ट्रेनिंग दी गई थी। बम ब्लास्ट का ट्रायल पुणे, कोल्हापुर और सातारा के जंगलों में किया गया था। अधिकारी के अनुसार अरेस्ट किए गए आरोपी मोहम्मद इमरान ग्राफिक डिजाइनर है। एनआईए ने उस पर पाँच लाख रुपए का इनाम घोषित किया था। ये केस राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में दर्ज है। इमरान और उसके दोनों साथियों के खिलाफ कोथरूड पुलिस स्टेशन में चोरी, जालसाजी, इंडियन आर्म्स एक्ट और महाराष्ट्र पुलिस एक्ट के तहत केस दर्ज किया गया था। बाद में सभी पर यूएपीए के तहत केस दर्ज किया गया। अधिकारी ने बताया कि आरोपियों से बरामद सामान और उनकी ट्रेनिंग बताती है कि जल्द ही बड़ा हमला करने की फिराक। ऐसे ही कंटेंट्स के लिए Shabd Sanchi की यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे दूसरे वीडियोस का भी आनंद लेते रहें। धन्यवाद।